Welcome to MBtalksDdn. आज की इस Video में हम बात करेंगे Google Photos के बारे में, किस तरह इस ऐप की हेल्प से हम अपने मोबाइल में सेव्ड photos एंड videos का backup क्रिएट कर सकते हैं। ये ऐप आपको एंड्रॉयड फ़ोन्स में प्री इंस्टॉल मिलती है, साथ ही आईओएस डिवाइस में इसको आप ऐप स्टोर से इंस्टॉल कर सकते हैं। ऑलमोस्ट सभी स्मार्टफोन यूजर्स अपने मोबाइल कैमरा को यूज़ करते हैं photos एंड videos को कैप्चर करने के लिए, या फिर किसी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म या डेटा ट्रांसफर ऐप की हेल्प से अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ photos एंड videos को शेयर करते हैं। ऐसे में उनके फ़ोन्स की इंटरनल मेमोरी या फिर एसडी कार्ड मेमोरी हो जाती है कम्प्लीटली फुल। किस तरह इस ऐप की हेल्प से इन photos एंड videos का backup क्रिएट किया जा सकता है और फ़ोन की इंटरनल मेमोरी या फिर एसडी कार्ड की इंटरनल मेमोरी को फ्री रखा जा सकता है, सब जानेंगे Video में आगे, इसलिए Video में बने रहें। चैनल में फर्स्ट टाइम आए हैं तो SUBSCRIBE करें और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। Google Photos में backup क्रिएट करना बहुत ही सिंपल है। कंप्लीट गैलरी का भी backup किया जा सकता है या फिर सिलेक्टेड photos एंड videos का भी backup क्रिएट कर सकते हैं। यहाँ पे एक photo का backup करके दिखाते हैं आपको। photo को ओपन करा और यहाँ पे एक आइकन देखने को मिला है, क्लाउड बना हुआ आ रहा है। इस पर जैसे ही हम क्लिक करेंगे तो यहाँ से अपलोडिंग शुरू हो जाएगी, इसका backup क्रिएट होना शुरू हो जाएगा। आप नोटिफिकेशन बार में भी चेक कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप, अ, किसी भी photo या, अ, Video का backup क्रिएट कर सकते हैं। और अगर आपको मल्टीपल photos एंड videos का backup क्रिएट करना है तो सिंपली यहाँ पर सिलेक्ट कर लीजिए उन सभी को जिनका आपने backup क्रिएट करना है और उसके बाद यहाँ पे थ्री डॉट पे जाना है और backup नाउ पे क्लिक कर देना है। इस तरीके से आप मल्टीपल photos एंड videos का भी backup क्रिएट कर सकते हैं। कंप्लीट गैलरी का backup करना बहुत सिंपल है। सिंपली जाना है मेन्यू में और ओपन करनी है सेटिंग्स। सेटिंग्स में जाने के बाद सिलेक्ट करना है backup एंड सिंक और इसको कर देना है एनेबल। एनेबल करने के बाद कुछ ऑप्शंस देखने को मिलेंगे। यहाँ पे अपलोड साइज सबसे पहला ऑप्शन। अपलोड साइज में आपको तीन ऑप्शंस मिलते हैं, original quality, high quality and express. Original quality में आपको फिफ्टीन जी बी तक की फ्री स्पेस मिलती है। हाई क्वालिटी में photos एंड videos का जो backup क्रिएट होगा वो हाई रेजोल्यूशन में होगा और यहाँ पे आपको अनलिमिटेड फ्री स्पेस मिलती है। एक्सप्रेस में आपको photos एंड videos की क्वालिटी के साथ कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ेगा। इसके अलावा नेक्स्ट ऑप्शन आता है मोबाइल डेटा यूसेज का। तो यहाँ पे आप सिलेक्ट कर सकते हैं, डेली के लिमिट क्रिएट कर सकते हैं कि backup के लिए आपको कितना मोबाइल डेटा यूज़ करना है। यहाँ पे आपको कुछ ऑप्शन हैं, no data, five M B, ten M B, thirty M B या फिर अनलिमिटेड डेटा यूज़ कर सकते हैं backup क्रिएट करने के लिए। इसके अलावा अगर आप इसको नो डेटा पे रखते हैं तो जैसे ही आपका फ़ोन वाईफाई से कनेक्ट होगा तो ऑटोमेटिकली backup क्रिएट होना शुरू हो जाएगा। फिर आप जाइए आप सेटिंग्स में। सेटिंग्स में आने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन देखने को मिलेगा backup एंड सिंक के नीचे फ्री अप डिवाइस स्टोरेज। यहाँ से आप जिन भी photos एंड videos का backup क्रिएट कर चुके हैं उनको, अ, मोबाइल स्टोरेज से यहाँ से डिलीट कर सकते हैं। यहाँ पे आपको सिलेक्ट करेंगे तो यहाँ पे ऑप्शन देखने को मिलेगा कि इस तरीके से आपने इनका backup क्रिएट कर लिया है और अब आप इनको, अ, ओरिजिनल photos एंड videos को मोबाइल स्टोरेज या फिर एसडी कार्ड स्टोरेज से इसको डिलीट कर सकते हैं।
Google photos में आपको ऑप्शन मिलता है शेयरिंग का। यहाँ पे वो सभी photos जिनका आपने backup क्रिएट करा है अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ शेयर कर सकते हैं। सिंपली जाना है ऐड पार्टनर अकाउंट में और क्लिक करना है गेट स्टार्टेड। यहाँ पे आपको उनका ईमेल एड्रेस एंटर करना है। ईमेल एड्रेस एंटर करने के बाद यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा किस टाइप का आप उनको एक्सेस देना चाहते हैं, all photos, photos of specific people, और तीसरा ऑप्शन है only show photos since this day. तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलते हैं तीन, इसमें से आप सेलेक्ट कर सकते हैं किस टाइप की आप शेयरिंग अपने फ्रेंड्स एंड फैमिली के साथ करना चाहते हैं। I hope ये Video आपके लिए हेल्पफुल हो। पसंद आई हो तो लाइक, शेयर और Comment कीजिएगा। चैनल में फर्स्ट टाइम आए तो SUBSCRIBE करें और बेल आइकन प्रेस करना मत भूलिएगा। जल्दी मिलते हैं एक और Video के साथ, तब तक स्टे होम स्टे सेफ। जय हिंद, जय भारत।